हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताएंगे passport size photo कैसे बनाते हैं और उस passport size photo ka dress change कैसे करते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने Photoshop को ओपन कर लेना है। Photoshop ओपन होने के बाद इसके बाद आपको photo को ओपन कर लेना है। photo को ओपन करने के लिए माउस से यहाँ ऊपर जाना है, यहाँ फाइल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ ओपन पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं आपका photo इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद आप जिस photo को ओपन करना चाहते हैं उस photo पे माउस से क्लिक कर देना है। तो जैसे मुझे इस photo को ओपन करना है, इस photo पे माउस से क्लिक कर देते हैं। इसके बाद नीचे आ जाना, आपको यहाँ ओपन पे क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo ओपन हो जाएगा। इसके बाद इस photo को यहाँ से क्लिक करके बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं इस photo को सबसे पहले हम photo को clean करेंगे। clean करने के बाद इसके बाद इस photo को हम यहाँ से ड्रेस, इसको dress change करेंगे। तो सबसे पहले इस photo को हम passport size photo में क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए आपको टूल में जाना है, माउस से आपको यहाँ, यहाँ से क्रॉप टूल को सेलेक्ट कर लेना है। क्रॉप टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देखेंगे photo का साइज देना रहता है। तो चलिए हम photo का साइज दे लेते हैं। यहाँ विथ है, विथ के आगे लिखना है आपको, यहाँ क्लिक कर देना है, लिखना है वन पॉइंट टू इंच, आपको यहाँ वन पॉइंट टू इंच लिख देना है। इसके बाद आगे हाइट है, हाइट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद लिखना है यहाँ वन पॉइंट सिक्स इंच है। इसके बाद आगे यहाँ रेजुलेशन है, रेजुलेशन आपको यहाँ तीन सौ डाल देना है। इसके बाद माउस से photo को इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है, अच्छे से passport size photo में सेलेक्ट कर लेना है। इसको और अच्छे से सेलेक्ट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड को एरो की से इस तरह से दाएं बाएं ऊपर नीचे इस तरह से photo को अच्छे से सेट कर लेना है। तो इसको हम सेट कर लेते हैं। इस तरह से photo को आपको सेट कर लेना है। सेट करने के बाद इसके बाद आप अपने कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देंगे, photo क्रॉप हो जाएगा। तो इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं photo क्रॉप हो गया है। इसको हम जूम कर लेते हैं। इसके बाद इस photo को हम clean करेंगे। तो सबसे पहले clean करने के लिए इसमें photo में लाइट बढ़ाना है। लाइट बढ़ाने के लिए आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यम बटन दबाएंगे। इसके बाद माउस से आना है, आपको देख सकते हैं आप माउस से पकड़ना है, ऊपर करेंगे, इस तरह से photo का लाइट बढ़ा, बढ़ा लेना है अपने photo के हिसाब, यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद photo को स्मूथ करने के लिए माउस से आपको देख लीजिए ऊपर यहाँ जाना है, आपको यहाँ इमेज पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ एडजस्टमेंट में क्लिक करना है। इसके बाद राइट साइड में आ जाना है, आपको यहाँ सेलेक्टिव कलर पे आपको यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद माउस से नीचे आ जाना, आपको देख सकते हैं इसे माउस से पकड़ना है। इसके बाद यहाँ से अपने photo के हिसाब यहाँ से बढ़ा लेना है, यहाँ से बढ़ा लेना है। इसके बाद माउस से यहाँ ऊपर जाना, आपको यहाँ रेड पे, आपको यहाँ इस पे रेड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे आ जाना, आपको यहाँ ब्लैक पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको यहाँ माउस से पकड़ना है। इसके बाद राइट साइड में, राइट साइड में इस तरह से यहाँ से थोड़ा सा यहाँ से भी बढ़ा लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है।
इसके बाद इस photo का लेवल कर लेना है, कलर लेवल। लेवल करने के लिए कीबोर्ड का कंट्रोल एल बटन दबाना है। इसके बाद यहाँ से भी अपने photo के हिसाब यहाँ से लेवल कर लेना है। तो यहाँ से हम लेवल कर लेते हैं। इस तरह से photo का लेवल कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद इस photo को ब्रश से साफ करना है। ब्रश से photo को साफ करने के लिए आपको फिर से माउस से यहाँ जाना है टूल में, आपको देख लीजिए यहाँ से आई ड्रापर टूल को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ कहीं गोरे चेहरे पे माउस से यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको टूल में जाना है, आपको ब्रश टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं लिखा ओपेसिटी, ओपेसिटी यहाँ सौ है तो आपको माउस से सेलेक्ट करके यहाँ दस कर लेना है। इसके बाद कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देना है। इसके बाद आगे यहाँ फ्लो है तो यहाँ सौ है तो सौ रहने दीजिए। इसके बाद जो ब्रश का साइज है आपने कीबोर्ड के दोनों ब्रैकेट से छोटा बड़ा ब्रश का साइज को कर सकते हैं इस तरह से। इसके बाद माउस का बटन दबाएंगे इस तरह से आप यहाँ देख सकते हैं माउस का बटन दबा के photo को आप clean कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo हल्का हल्का मेरा clean हो रहा है। इस तरह से आपको अपने photo को clean कर लेना है। तो हम photo को clean कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं माउस का बटन दबा के जहाँ जहाँ photo clean करना चाहते हैं इस तरह से photo को आपको clean कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo clean हो रहा है। इस तरह से आपको भी photo को clean कर लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo clean हो गया है। आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद इस photo का कलर बैलेंस करेंगे। कलर बैलेंस करने के लिए आप अपने कीबोर्ड का कंट्रोल बी बटन दबा देंगे। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कलर बैलेंस। इसके बाद आपको माउस से यहाँ क्लिक कर देना है, यहाँ से अपने photo के हिसाब यहाँ से कलर बैलेंस कर लेना है। तो हम photo का यहाँ से कलर बैलेंस कर लेते हैं। इस तरह से यहाँ से कम बेसी बढ़ा कम बेसी करके photo का कलर बैलेंस कर लेना है। इस तरह से यहाँ से कम बेसी करके इसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ से ओके कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo का कलर बैलेंस हो गया। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं इस बाल को ब्लैक करेंगे। बाल को ब्लैक करने के लिए फिर से आपको टूल में जाना है। अपने माउस का इस, इस टूल पे अपने माउस का राइट बटन क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से दूसरा टूल बर्न टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसका भी साइज अपने ब्रैकेट से दोनों ब्रैकेट से छोटा बड़ा इस तरह से कर सकते हैं। इसके बाद माउस का बटन दबा के यहाँ से बाल पे इस तरह से आप यहाँ देख सकते हैं बाल किस तरह से ब्लैक हो रहा है। इस तरह से बाल को भी ब्लैक कर लेना है। ब्लैक करने के बाद इसके बाद इस photo का पीछे का background change करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से बैकग्राउंड का चेंज करने के लिए आपको देख लीजिए pen tool का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आपको टूल में जाना है, आपको यहाँ से pen tool को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से pen tool को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद माउस से आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ से माउस से यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद इसको यहाँ से क्लिक कर देना है, इसको सेलेक्ट कर लेना है। इसको और अच्छे से सेलेक्ट करने के लिए photo को आपको जूम कर लेना है। तो हम photo को जूम कर लेते हैं। कीबोर्ड का कंट्रोल और स्पेस बटन दबाएंगे, इसे यहाँ से माउस का बटन दबाएंगे, photo जूम हो जाएगा। इस तरह से photo को जूम करके आप photo को अच्छे से सेलेक्ट कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से pen tool से photo को सेलेक्ट कर लेना है। तो हम photo को सेलेक्ट कर लेते हैं।
इस तरह से क्या करना है, अच्छे से अपने photo को pen tool से सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह से photo को सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से photo को सेलेक्ट कर लेना है pen tool से। यहाँ से इस तरह से जहाँ यहाँ ला के यहाँ क्लिक कर देना है। इसके बाद जूम माइनस कर लेना photo को। इसके बाद माउस से आपको देख लीजिए आना ऊपर यहाँ आपको यहाँ इस पर यहाँ क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको क्लिक कर देना है। यहाँ आप क्लिक कर देना, जहाँ से शुरू किए थे उसके बाद ला के यहाँ मिला देना है। मिलाने के बाद इसके बाद माउस को पीछे यहाँ बटन ले जाना है, अपने माउस का यहाँ राइट बटन क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ मेक सिलेक्शन पे क्लिक कर देना है। तो आप इसके बाद आपको यहाँ फैदर, आपको यहाँ फैदर वन डाल देना है। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo के चारों तरफ से सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद इस photo ka background लेने के लिए आपको देख लीजिए फिर से यहाँ टूल में जाना है, आपको यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से बैकग्राउंड आ जाएगा। आप जो भी कलर लेना चाहते हैं यहाँ से क्लिक करके ले सकते हैं। तो मैं यहाँ से ब्लू लूँगा, ब्लू पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ हल्का ब्लू पे यहाँ क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद कीबोर्ड का डिलीट बटन दबा देना है, photo ka background change हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद सिलेक्शन को हटाएंगे, कीबोर्ड का कंट्रोल डी प्रेस कर देना है, सिलेक्शन हट जाएगा। इसके बाद इस photo ka dress change करेंगे। dress change करने के लिए इस photo का पहले ड्रेस डाउनलोड करेंगे। ड्रेस डाउनलोड करने के लिए आपको अपने Photoshop को यहाँ से जाना है, मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं क्रोम ब्राउज़र है तो इसको ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन होने के बाद इसके बाद माउस से यहाँ सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपको टाइप करना है passport size dress image, आपको यहाँ लिख देना है। इसके बाद इंटर बटन कीबोर्ड का दबा देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसके बाद माउस से जाना, आपको देख लीजिए यहाँ इमेज पे आपको यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा इस तरह से ड्रेस आ जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से। इसके बाद यहाँ से एक कोई डाउनलोड कर लेना है, तो यहाँ से इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। माउस से इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद यहाँ माउस का अपने राइट बटन क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसको आपको यहाँ सेव इमेज पे यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद photo को कहाँ डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ डेस्कटॉप को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है, आपका ये ड्रेस डाउनलोड हो जाएगा, सेव हो जाएगा। तो हम इसको यहाँ से मिनिमाइज कर देते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा यहाँ ड्रेस डाउनलोड हो गया है। तो इसको हम Photoshop में ओपन करेंगे, माउस से इसको पकड़ेंगे, इसके बाद इस तरह से photo को लाएंगे, Photoshop में लाएंगे, यहाँ छोड़ देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ इसको हम पकड़ेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं इसको हम पहले पीएनजी फाइल बनाएंगे। यहाँ से इसको हम, आप यहाँ देख सकते हैं पीएनजी फाइल नहीं है तो इसको पीएनजी फाइल बनाएंगे। पीएनजी इसको फाइल बनाने के लिए आपको जाना टूल में, आपको यहाँ इरेजर टूल पे अपने माउस का राइट बटन क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर तीसरा टूल मैजिक इरेजर टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ बैकग्राउंड पे इस पर क्लिक कर देना है, तो आप यहाँ देख सकते हैं पीएनजी फाइल बन जाएगा। इसके बाद आपको देख लीजिए मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसको पकड़ के थोड़ा साइड कर देते हैं। इसके बाद इस ड्रेस को माउस से पकड़ के ला के इस पर छोड़ देना है, तो इसको पकड़ना है। इसके बाद यहाँ से इस पर ला के photo पे छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ से क्लिक करके photo को बड़ा कर लेना है। इसके बाद इस photo पे देख सकते हैं सिलेक्शन इस तरह से नहीं आ रहा है, तो सिलेक्शन लाने के लिए आपको देख लीजिए माउस से आपको देख लीजिए ऑटो सेलेक्ट लेयर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर भी आपको क्लिक कर देना है, तो आप यहाँ देख सकते हैं ड्रेस पे इस तरह से सिलेक्शन आ जाएगा। इसके बाद माउस इसको पकड़ना है, इसको यहाँ से इस ड्रेस छोटा है तो इसको बड़ा कर लेना है। कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबाना है। इसके बाद माउस यहाँ इसको पकड़ना है, यहाँ से देख सकते हैं इस तरह से photo को इस तरह से ड्रेस को बड़ा कर लेना है, इंटर बटन दबा देना है। इसके बाद आपको अपने हिसाब यहाँ से photo, यहाँ से photo के हिसाब यहाँ से ड्रेस को सेट कर लेना है। तो इसको हम सेट कर लेते हैं, इसको और बड़ा करेंगे, कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के इस तरह से ड्रेस को बड़ा कर लेना है। यहाँ इस तरह से आपको अच्छे से सेट कर लेना है इस तरह से। इसको भी और अच्छे से सेलेक्ट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड को एरो की से इस तरह से दाएं बाएं इस तरह से ऊपर नीचे यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो इसको हम सेट कर लेते हैं इस तरह से। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से सेट कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं सेट हो गया। आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा बढ़ा है तो इसको हम इसको कट करेंगे। कट करने के लिए आपको देख लीजिए टूल में जाना है, आपको यहाँ से इरेजर टूल को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से इरेजर टूल को यहाँ से पहले वाले टूल को इरेजर टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ इसका भी साइज अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से इस तरह से छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इसको हल्का हल्का यहाँ से कट करेंगे, माउस का बटन दबाएंगे, आप यहाँ देख सकते हैं ये ड्रेस इस तरह से कट हो जा रहा है, ये सेट हो जा रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से कट कर लेना, आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं, इसके बाद यहाँ से यहाँ देख सकते हैं पीछे यहाँ बैकग्राउंड photo का यहाँ कुछ बैकग्राउंड ड्रेस पीछे का दिख रहा है। तो इसको कट करने के लिए फिर से जाना है टूल में, आपको यहाँ से मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद photo पे photo को सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ photo को सेलेक्ट कर लेना है। फिर से इरेजर टूल को आपको जाना है सेलेक्ट कर लेना है, आपको यहाँ से इरेजर टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पीछे यहाँ photo पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं पीछे का बैकग्राउंड जो photo है इस तरह से ड्रेस है हट जाएगा, आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से। इसके बाद हम photo को जूम माइनस कर लेते हैं।
इसके बाद इस ड्रेस को और photo को हम मर्ज करेंगे। मर्ज करने के लिए आपको टूल में जाना है, यहाँ से मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ इस ड्रेस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के इस photo पे माउस से क्लिक कर देना है, ये photo ज्वाइंट हो जाएगा। इसके बाद मर्ज करेंगे। मर्ज करने के लिए कीबोर्ड का कंट्रोल ई बटन दबा देना है, photo मर्ज हो जाएगा। इसके बाद इस photo के यहाँ चारों तरफ से बॉर्डर लगाएंगे। बॉर्डर लगाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल ए बटन दबा देना, photo सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद माउस से यहाँ जाना, आपको ऊपर आपको यहाँ एडिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे आ जाना, आपको यहाँ स्ट्रोक पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ कलर पे क्लिक कर देना है। तो इसका हम बॉर्डर ब्लैक ले लेते हैं, तो यहाँ ब्लैक पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ क्लिक करके आप कितना मोटा पतला बॉर्डर को रखना चाहते हैं यहाँ से कम बेसी कर लेना है। तो यहाँ यहाँ से तीन पिक्सल कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं बॉर्डर चारों तरफ से लग जाएगा। इसके बाद सिलेक्शन को हटाएंगे। सिलेक्शन को हटाने के लिए कीबोर्ड का कंट्रोल डी प्रेस कर देना, सिलेक्शन हट जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo बन के रेडी हो गया। इसके बाद इस photo को सेव करेंगे। सेव करने के लिए माउस से आपको यहाँ ऊपर जाना है, यहाँ फाइल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे आ जाना है, यहाँ सेव एज पे क्लिक कर देना है। इसके बाद photo कहाँ सेव करना चाहते हैं तो डेस्कटॉप पे सेव करेंगे, यहाँ डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अपने यहाँ क्लिक करके photo का नाम दे सकते हैं, कुछ भी photo का नाम देना चाहते हैं यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ जेपीजी पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ जेपीजी को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है, तो आपका photo सेव हो जाएगा। इसको हम Photoshop को मिनिमाइज कर देते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo सेव है, तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा photo बन के रेडी हो गया। इसके बाद इस photo को प्रिंट कैसे करेंगे। प्रिंट करने के लिए इस photo को हम यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। फिर से हम Photoshop में यहाँ से आ जाएंगे, Photoshop को ओपन कर लेंगे। इसके बाद इस photo को प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एन बटन दबाना है, एक न्यू पेज ले लेना है। इसके बाद आपको यहाँ लेटर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे आपको यहाँ ए फोर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद माउस से इसको यहाँ से पकड़ना है। इसके बाद इस photo को इस पेज पे मूव करना है। मूव करने के लिए आपको टूल में जाना है, यहाँ से मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसको क्लिक करके माउस का बटन दबा के लाके इस पर छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ से इसको क्लिक करके बड़ा कर लेना है। इसके बाद इस photo को यहाँ से कोने में रख देना है। इसको भी आपने कीबोर्ड को एरो की से इस तरह से photo को सेट कर लेना है। इसके बाद और photo बनाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन एक साथ दबाना है। इसके बाद इस इमेज को माउस से पकड़ के खींचना है इस तरह से। आप यहाँ देख सकते हैं कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन दबा के इस तरह से माउस से photo को खींचना है। इस तरह से आप जितना photo बनाना चाहते हैं बना लेना है। तो हम छः photo यहाँ बना लेते हैं। बनाने के बाद इसके बाद इस photo को प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल पी बटन दबा देना है। इसके बाद आपको यहाँ प्रिंट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अपने प्रिंटर को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, जिस प्रिंटर से प्रिंट करना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद प्रॉपर्टीज पे क्लिक कर देना है। यहाँ से अपने पेपर को अपने हाई क्वालिटी को यहाँ से सेट कर लेना है।
इस तरह से। इसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। यहाँ से भी ओके कर देंगे, आपका photo प्रिंट हो जाएगा आसान तरीके से।